नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, क्या कोई कल्पना कर सकता है कि रिटायरमेंट के तकरीबन डेढ़ दशक के बाद कोई ips अधिकारी तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमा सकता है और तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाने के बाद उसके साथ ठगी भी हो सकती है? और उस ips अधिकारी की महिमा आजकल बाबाओं के दौर में, जहां छोटे-छोटे बच्चे भी बाबा बना दिए जा रहे हैं, उस दौर में थोड़ी चर्चा उनकी कम हो गई, महिमा थोड़ी कम हो गई। तो अब ऑनलाइन फ्रॉड के एक मामले के कथित शिकार बनकर वो कृष्ण की राधा बने हुए ips एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। तकरीबन 14-15 साल पहले की बात है, एक यूपी कैडर के ips हुआ करते थे dk panda. dk panda पुरुष है, महिला नहीं है, लेकिन खुद को वो कृष्ण की राधा बताते थे, कृष्ण की प्रेमिका बताते थे। और लोगों को बड़ा आश्चर्य होता था कि एक ips अधिकारी ने अचानक इस तरह से अपना अवतार कैसे बदल लिया। वो राधा बन गए थे और राधा बनकर पूरे देश में छा गए थे। लेकिन उस वक्त इस देश के अंदर बाबाओं को और इस तरह की बाबागिरी को बहुत महत्व नहीं दिया जा रहा था, लिहाजा उनकी बात आई गई हो गई। तब रील्स का जमाना नहीं था, तब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का जमाना नहीं था, तब छोटे वाले फोन आते थे और उस छोटे वाले फोन में लोग बात करते थे, एक रुपए लगते थे एक एसएमएस के, फ्री में एसएमएस भी नहीं मिलता था जिस जमाने में बाबा बने थे। और बाकी व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम और बाकी चीजें तो भूल ही जाइए। लिहाजा इनकी बाबागिरी बहुत चली नहीं। और आज का जमाना देखिए, कोई कहीं बाबा बन जाता है, कोई किसी की जन्म पत्री बताना शुरू करता है, कोई ऐसा बाबा बन जाता है जो पांच दस साल की उम्र में ही दिखता है कि मुकेश अंबानी के बेटे की तरह उसके हाव भाव हैं, उसकी कद काठी है, और फिर वो प्रवचन देना शुरू करता है। तो आज के बाबागिरी के दौर में ऐसा लगा कि जब dk panda थोड़े पिछड़ रहे हैं तो शायद उन्हें अपनी याद आई कि जो ग्लैमर आज के दौर में, सोशल मीडिया के दौर में बाबाओं को मिल रहा है, उन्हें कृष्ण की राधा बनने के बावजूद नहीं मिल पाया था। अब एक नया मामला सामने आया है और ये नया मामला इन कथित बाबा का ही है, यानी कृष्ण की राधा का ही है। dk panda इकहत्तर बैच के ips अधिकारी हैं, उत्तर प्रदेश कैडर में रहे और रिटायरमेंट के वक्त कृष्ण की राधा बनकर चर्चा में आ गए। ताजा मामला यह है कि उनके साथ किसी ने ठगी की है और ठगी का वाकया इस प्रकार से है जैसा खुद वो बता रहे हैं dk panda. प्रयागराज के धूमनगंज थाने में भारतीय न्याय संहिता की धारा तीन सौ इक्यावन चार और तीन सौ अठारह चार के तहत मुकदमा भी दर्ज कराया है। और जो पूरी डिटेल सामने आ रही है उसमें ये बाबा यानी राधा, अब ये बाबा हैं कि बाबी हैं वही जाने, लेकिन राधा बने हैं तो बाबा तो नहीं होंगे, बाबी हो सकते हैं।
तो ये जो राधा बने हुए ips अधिकारी हैं, उन्होंने अपनी एफआईआर में बताया है कि ऑनलाइन ट्रेडिंग कंपनी में वो काम करते थे, उसमें ट्रेडिंग करते थे ऑनलाइन कंपनी से, और तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए उन्होंने इसमें कमाए। और जब तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए उन्होंने कमा लिए, उसके बाद उनके पास निकोसिया साइप्रस के किसी आरव शर्मा की फोन आई व्हाट्सएप पर, और जब वो कॉल आई तब उनसे कहा गया कि इस, ये पैसा जो तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए हैं ये उन्हें तभी मिलेंगे जब आठ लाख रुपए का टैक्स वो इस पर जमा कर देंगे। लेकिन ये राधा बने बाबा या बाबी जो भी हैं, ips हैं, भूतपूर्व ips पंडा साहब, पंडा साहब को कम से कम ये लगा कि निश्चित तौर पर अपना ips वाला दिमाग उन्होंने लगाया, उन्हें लगा कि नहीं ये ऑनलाइन फ्रॉड या कोई फ्रॉड का खेल है। आजकल तो digitalarrest भी हो रहा है, आजकल तो सब कुछ वर्चुअल हो रहा है, सिवाय रोटी और सब्जी और भोजन गूगल से डाउनलोड नहीं हो रहा है, बाकी सब कुछ हो रहा है वर्चुअल। तो इस दौर में बाबा को लगा या बाबी को लगा कि उनके साथ कोई फ्रॉड हो रहा है, लिहाजा उन्होंने पैसे देने से मना किया और तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए जो उन्होंने कमाए हैं उन्हें अपने खाते में डालने की बात कही। उसके बाद फिर एक कॉल आई और वो कॉल आरव शर्मा जो निकोसिया साइप्रस से फोन करने वाला व्यक्ति खुद को बता रहा था, इस बार उसके असिस्टेंट ने कॉल की, असिस्टेंट ने, उसके सहायक ने कॉल की और उस सहायक ने पंडा को धमकी दी कि अगर उन्होंने ये आठ लाख रुपए जमा नहीं किए तो उनका पैन, आधार सब कुछ उनके साथ एक बड़ा फ्रॉड हो जाएगा और बड़ा फ्रॉड हो जाएगा। और जब इस तरह की बातें कही गई उसके बाद इनके कान खड़े हुए और ये सीधे पहुंचे प्रयागराज थाने में, प्रयागराज जिले के धूमनगंज थाने में, वहां एफआईआर दर्ज करवाई और ये पूरा वाकया बताया। अब इस वाकये से सवाल ये उठता है कि किसी व्यक्ति ने एक भूतपूर्व ips को धमकी दी कि आठ लाख रुपए जमा करो, तो पहली चीज तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। पुलिस महकमे को कम से कम आम लोगों की नहीं तो अपने एक पूर्व अधिकारी की बात तो सुननी ही चाहिए कि आखिर ये आरव शर्मा नाम का कथित व्यक्ति है कौन। लेकिन उससे भी बड़ा आश्चर्य यह है कि ये राधा बने हुए ips साहब कैसे तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाए। ये तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए हम लोगों को कहीं सपने में भी सोच नहीं सकते कि तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाए भी जा सकते हैं। तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाने के बाद पता नहीं लोगों के साथ क्या होता होगा। रोटी चावल की जगह वो सोना चांदी वगैरह ही तो नहीं खाते हैं, लेकिन तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कितने जीरो होंगे उस पर। कुछ पार्टी प्रवक्ता होते तो बता भी देते कि कितने जीरो उस पर होते हैं। लेकिन तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए एक ips अधिकारी ने ऑनलाइन गेमिंग में कमा ली, ऑनलाइन ट्रेडिंग में कमा लिए। ये तो कम से कम इस देश के लिए एक नया फॉर्मूला है। देश की अर्थव्यवस्था में कहीं ग्रोथ नहीं दिख रही है, मिडिल क्लास इस देश में करीब करीब पंगु होता हुआ दिखाई दे रहा है। बीपीएल और एपीएल के बीच में जूझने जूझने वाले लोगों की संख्या खुद नरेंद्र मोदी के दावों पर यकीन करें तो सरकारी आंकड़े को बेमानी साबित करते हैं, क्योंकि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार दावा करती है कि अस्सी बयासी करोड़ लोगों को पांच किलो राशन की सरकारी इमदाद पर जिंदा रखे हुए हैं। तो जिस देश में अस्सी बयासी करोड़ लोग पांच किलो राशन की सरकारी इमदाद पर जिंदा हैं, उस देश में ऑनलाइन ट्रेडिंग के माध्यम से तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कोई कमा रहा है, ये बड़ा आश्चर्य होता है। ये कमाई तो सबको करनी चाहिए अगर ऐसा होता है तो। गरीब आदमी सोच रहा होगा कि उसे तीन सौ इक्यासी करोड़ छोड़िए, तीन सौ इक्यासी हजार ही कोई दे दे, यही बहुत बड़ी बात है। थोड़ा निम्न मध्यम वर्ग का व्यक्ति सोच रहा होगा कि तीन सौ इक्यासी लाख ही दे दे, वही बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन पंडा साहब ने बहुत दिनों के बाद जो चर्चा में आए हैं वो एक ऐसे मामले को लेकर के आए जिस मामले को लेकर किसी ने सोचा नहीं था कि इस देश में ips के साथ भी ऐसा हो सकता है। कई एंगल इस मामले के निकलते हैं। पहला, ये अनप्रेसिडेंटेड ग्रोथ, अप्रत्याशित कमाई क्या वाकई संभव है ऑनलाइन ट्रेडिंग के माध्यम से? दूसरा, किसी ips के साथ कोई फ्रॉड कैसे कर सकता है? digitalarrest की बाढ़ आई हुई है, कहीं कोई digitalarrest हो रहा है, कहीं कोई digitalarrest हो रहा है, कहीं कोई digitalarrest हो रहा है, अलग-अलग तरह के खेल चल रहे हैं। और इस दौर में फ्रॉड का खेल एक ips अधिकारी के साथ हो जा रहा है। कानपुर की घटना सबको पता है, कानपुर इलाके के, उसके आसपास के इलाके की ही घटना है। एक बड़े सरकारी अधिकारी के बंगले के आसपास किसी महिला का शव दबा दिया जाता है। किसी पूर्व ips को सीधे-सीधे धमकी दे दी जाती है, फ्रॉड की धमकी। और इन सब के बीच अमृतकाल चल रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लोग अलग परेशान हैं, उसकी अपनी समस्याएँ हैं, फ्रॉड की गतिविधियों को उसने अलग से बढ़ावा दिया, बाबाओं की गतिविधियाँ अलग से बढ़ गई। लेकिन बाबाओं की इस प्रवृत्ति के बीच सवाल यह है कि हमारे देश का साइबर क्राइम कहाँ है? साइबर क्राइम से निपटने के लिए जो मैकेनिज्म बना, जिस प्रकार की बातें हुई, वो क्या निष्प्रभावी साबित हो रहे हैं? आए दिन किसी न किसी के साथ साइबर फ्रॉड की घटना सुनने को आती है।
और ये तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाने वाला ऑनलाइन ट्रेडिंग ये retired ips अधिकारी कर रहे हैं, तो जांच तो कम से कम इस बात की होनी चाहिए कि कहीं कथित रूप से किसी अवैध कमाई को वैध बनाने के लिए पूरा का पूरा खेल तो नहीं रचा गया है। मामले के कई एंगल हो सकते हैं। तीन सौ इक्यासी करोड़, तीन सौ इक्यासी करोड़ सुनने में अजीब लगता है कि एक ips अधिकारी के पास, वो भी रिटायर्ड, जो पंद्रह साल पहले रिटायर्ड हो गए, पेंशन पर जी रहे होंगे और ऑनलाइन ट्रेडिंग से पैसे कमा रहे हैं। हमारे दर्शक इस बात को जानते हैं कि इस देश में विकास योजनाओं का पैसा, उस पर आईएएस अधिकारियों को, को सीधे सीधे उनके पास अधिकार होता है कि कैसे उसको जो केंद्र या राज्य सरकार नीतियां बनाती है, जिस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाती है, उसको कैसे बढ़ाया जाए। तो उन पर यदि कोई आरोप लगाता है कि तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए किसी प्रोजेक्ट में उन्होंने कमा लिए कथित तौर पर, तब लोग शायद भरोसा कर लें। लेकिन एक ips अधिकारी, एक ips अधिकारी यदि अवैध कमाई करेगा भी तो क्या करेगा? यही करेगा कि किसी मामले को कमजोर कर देगा, किसी को बचा लेगा। वहां अथाह पैसा तो होता नहीं है, वहां लाख करोड़ में डील होती है, वही आज के जमाने में। लेकिन जो अधिकारी पंद्रह सोलह साल पहले रिटायर हो गया, वो तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए कमाई की बात कर रहा है और आठ लाख रुपए टैक्स के लिए कोई फर्जी कॉल या फ्रॉड कॉल उसके पास आती है। दरअसल ये सिस्टम का दोष है और सबसे बड़ा दोष उन उस पर है जो इस देश में बाबागिरी को बढ़ावा दे रहे हैं। कृष्ण की राधा बना व्यक्ति जब खुद उसके स्वामी उसको इस फ्रॉड से नहीं बचा पा रहे हैं, उसके तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए नहीं दिला पा रहे हैं, तो इस देश में जो तथाकथित अलग-अलग किस्म के अलग-अलग आय, आयु वर्ग के, एज ग्रुप के अलग-अलग बाबा जो दिख रहे हैं, डिजिटल बाबा, तरह-तरह के बाबा दिख रहे हैं, तो इस बाबागिरी के दौर में लोगों के मन में कौतूहल पैदा होता है कि कहीं dk panda खुद को पिछड़ा हुआ मानकर कि आज के दौर में, सोशल मीडिया के दौर में वो पिछड़ गए हैं, खुद को चर्चा में लाने की कवायद तो नहीं कर रहे, ये एंगल अपने आप उठता है। सारा मामला तहकीकात के बाद सामने आएगा कि आखिर ये राधा बने ips चाहते क्या है, और यदि उनके साथ फ्रॉड हुआ है तो यूपी पुलिस, साइबर सेल, भारत सरकार की एजेंसियां कर क्या रही हैं। तो देखते जाइए, जिनके ऊपर आम लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी होती है वो ips अधिकारी रिटायर होने के बाद खुद को इस तरह के फ्रॉड से नहीं बचा पा रहे, ये ज्यादा चिंता की बात है। फिर ips बिरादरी इस देश के लोगों को भला क्या खाक बचाएगी? कई गंभीर प्रश्न खड़े हो, खड़े होते हैं, देखते जाइए होता क्या है। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।